स्मॉल कैप की जोरदार पिटाई हो रही है। ये दोनों इंडेक्स तो अपने हाई से 15-15 परसेंट गिर चुके हैं, पर असल में स्टॉक स्पेसिफिक पिटाई कहीं ज़्यादा है। कई स्टॉक अपने हाई से आधे हो चुके हैं और आधे तो छोड़िए, कुछ तो 70-80 परसेंट तक करेक्ट हो चुके हैं। तो सेल तो तगड़ी है, पर जैसे दुकानों में लगी सेल में हर कुछ नहीं उठाया जाता, वैसे ही शेयर बाज़ार में भी बहुत सोच समझकर ही निवेश करना चाहिए। I am sure आप लोग अपना होमवर्क कर ही रहे होंगे, पर यह शो के ज़रिए हमारी कोशिश है आपकी मदद करने की। और देश के तीन जाने माने एक्सपर्ट्स आज हमारी मदद करेंगे इस सेल में स्टॉक पिकिंग में। तो तीन एक्सपर्ट्स हैं, सेठी फिनमार्ट के VIKAS Sethi, market expert AMRISH BALIKA और जॉइंट रे कैपिटल के AVINASH GORACHKAR। आप सबका स्वागत है। और अविनाश जी, शुरुआत तो आपके साथ। ये बताओ सर, ये वाकई इसे सेल मानूं और सेल में कुछ चेरी पिकिंग करने का सही समय है क्या? आप लोग ऐसा कर रहे हो क्या? पोर्टफोलियो बिल्डिंग कर रहे हो इस समय?
नहीं बिल्कुल। इनफैक्ट आशीष मुझे लग रहा है कि मार्केट्स में जिस प्रकार की तेज़ी हमने 2017 में देखी थी 2018 डेफिनेटली एक वोलेटाइल ईयर है। काफ़ी हेडविंड्स है अपार्ट फ्रॉम इलेक्शंस का जो हेडविंड है मोस्ट इंपॉर्टेंटली जो ग्लोबल मार्केट्स है क्रूड के प्राइसेस को लेके रुपया का वीकनिंग को लेके तो ये काफ़ी इश्यूज है जो अभी भी आगे चलेंगे। मेरे ख्याल से निवेशकों को अच्छी कंपनीज में निवेश करके थोड़ा सा समय बिताना चाहिए। हालाँकि हो सकता है कि आने वाले तीन से छः महीने में इमीडिएट अपसाइड कुछ ना आए, लेकिन अगर लंबी अवधि के लिए खरीदना है तो मेरे ख्याल से अच्छे बिजनेसेस अच्छे वैल्यूएशंस पे अगर मिलते हैं तो एक अच्छा मौका बन सकता है। मीडियम टू लॉन्ग टर्म के लिए ज़रूर ये करना चाहिए।
बिल्कुल, इसलिए मैंने शुरुआत में कहा होमवर्क आप लोग भी कर रहे होंगे और होमवर्क में हम आपकी एडिशनल मदद कर रहे हैं, सोच समझकर लेकिन घुसने की जरूरत होगी। और ये सही है, पिछला साल, साल 2017 जो था ना, उसमें मैंने किसी भी सेक्टर में कोई भी कंपनी थोड़ी बहुत भी अच्छी होती ले लिया होता तो मैं गलत नहीं पड़ा होता उस ट्रेड में, कमाई करी होती। पर ये जो साल 2018 है, ये साल है स्टॉक पिकिंग का। हमें फोकस करना पड़ेगा ध्यान से चेरी पिकिंग या ध्यान से स्टॉक्स उठाने पड़ेंगे, है ना विकास जी?
आ, बिल्कुल आशीष जी आ, बहुत ही बाजार में एक बहुत अच्छी खासी गिरावट आई है। वैसे निफ्टी को देखेंगे तो इतनी ज्यादा गिरावट नहीं दिखेगी बिकॉज हाइट से अपन कुछ ज्यादा टूटे नहीं है, बट मिड कैप्स और स्मॉल कैप्स में एक बहुत ही ज्यादा कार्नेज हो चुका है। कारण कुछ भी हो, भले ही वो म्यूचुअल फंड के रिक्लासिफिकेशन को लेके हो या सेबी के एएसएम इम्पोज करने का हो, बट इसमें क्या है, सभी अच्छे स्टॉक्स भी काफी पिट चुके हैं। तो एक डेफिनेटली जिनका साल, डेढ़ साल, दो साल का व्यू है, उनके लिए एक बहुत अच्छा मौका है खरीदारी करने का। और ये जो टाइम फ्रेम है, इसके दरमियान हम जो इलेक्शंस की भी जो अनसर्टेनिटी है वो सब सब खत्म हो चुकी होगी। तो मुझे लगता है भारतीय बाजारों में एक अच्छी तेजी बनेगी और एक सही समय है जो fundamentally sound quality mid caps खरीदने का।
ओके, तो खरीदारी करनी है, सोच समझ के खरीदारी करनी है। अच्छा मौका हो सकता है यहाँ पे पोर्टफोलियो बिल्ड करने का। मैं खास तौर पे इस शो में आज लार्जली मिड कैप से फोकस करूँगा, जहाँ पे पिटाई तगड़ी हुई थी। विकास जी आप ही शुरू करें। एक स्टॉक है जेट एयरवेज। अब ये 800-900 के हाई से करेक्ट होना शुरू हुआ था और ये साल के लोस पे वहाँ पे जाके खड़ा हुआ है। क्या करना चाहिए सर? कईयों के पोर्टफोलियो में जो फंसे हुए हैं, कई लोग सोच रहे हैं एविएशन कंपनीज में जेट में घुसे या नहीं घुसे, एंट्री करूँ क्या इन लेवल्स के आसपास, साल के लोस के आसपास? क्या वैल्यूएशंस आकर्षक हैं? क्या ये स्पेस आपको पसंद आती है? क्या मेरी खरीदारी बनती है स्टॉक में?
देखिए आशीष, जहाँ तक एविएशन स्टॉक्स का सवाल है, दुनिया भर में ये माना जाता है कि एविएशन इन्वेस्टर्स के लिए ये स्टॉक्स नहीं है, बट जहाँ तक भारत के बाजारों का सवाल है, यहाँ पे एक रणनीति डिफरेंट होनी चाहिए।
हम्म
बहुत ही अच्छी डिमांड है। आप जब ट्रेवल करते हो तो देखते हो कि पूरे एयरपोर्ट्स पे भीड़ लगी रहती है, फ्लाइट में भी सीट्स प्राय प्राय फुल रहती है, अच्छा पैसेंजर लोड फैक्टर है और जिस तरह से क्रूड के प्राइसेस भी टूटे हैं तो उसका भी एक फ़ायदा रहना है एविएशन कंपनीज को। और मुझे लगता है जेट एयरवेज पर्टिकुलरली जहाँ पे एतिहाद का भी 24 परसेंट हिस्सेदारी है, फिर रिसेंटली इन्होंने मेजर एक्सपेंशन प्लान्स अनाउंस किए हैं। आजकल में इन्होंने अपने जो बोइंग 737 मैक्स एयरक्राफ्ट की भी डिलीवरी ली है। तो इन सबको देखते हुए मुझे लगता है करंट लेवल्स पे ये अपने 800-900 के लेवल से अब आजकल 380-85 के लेवल पे ट्रेड करता है। डेफिनेटली एक अच्छा मौका है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए अक्यूमुलेट करने का। मुझे लगता है इन लेवल्स पे खरीदेंगे और अगर साल भर तक मेंटेन करेंगे तो मुझे लगता है यहाँ से 20-25 परसेंट की अपसाइड डेफिनेटली देखने को मिल सकती है।
हाँ, तो उछाल देखने को मिलेगा। एक्यूमुलेट करना है, एक्यूमुलेट मतलब हल्का हल्का निबलिंग करना, थोड़ी थोड़ी खरीदारी करते रहना है स्टॉक में। इवेंचुअली यहाँ से उछाल दिखाएगा। साढ़े चार सौ के टारगेट्स के लिए यहाँ पे अप्रोच करने के होंगे मौके। हाँ, ये बात सही है, मुंबई में कभी पीक आवर्स में चले जाऊँ और कितना समय से पहले चले जाऊँ, कई बार ऐसा होता है कि एयरपोर्ट पहुँचते पहुँचते फ्लाइट का टाइम ही निकल जाता है। अब उसे डिमांड कहूँ या इंफ्रास्ट्रक्चर की दिक्कत, ये कहना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन हाँ स्टॉक्स में शायद एक बाउंस के लिए प्ले जरूर करना चाहिए। अच्छा, दो सरकारी बैंक अब मेरे रेडार पे हैं और अविनाश जी और अमरीश जी दोनों स्टूडियो में इस समय मेरे साथ मौजूद हैं। आ, ये दो बैंक्स में अविनाश, शुरुआत आपसे। एक तो पंजाब नेशनल बैंक, सरकारी बैंक्स में हम सब उसी के बारे में चर्चा करते रहे, बहुत तगड़ी पिटाई हुई है, दिक्कतें भी थी, इसमें कोई शक नहीं, पर इन लेवल्स के आसपास क्या वैल्यूएशंस कुछ हद तक अट्रैक्टिव होते हैं? क्या इस स्टॉक में खरीदारी करने की हिम्मत करूँ? अगर मेरा टाइम फ्रेम लंबा है तो क्या हिम्मत कर डालूं सर या छोड़ डालूं, क्या करूँ?
आशीष, मुझे लग रहा है कि पंजाब नेशनल बैंक एक यूनिक केस है। 2018 में जो लॉस बैंक ने रिकॉर्ड किया है करीबन 12,280 करोड़ का, ये ज़्यादातर नीरव मोदी के फ्रॉड के कारण हुआ है, एसेट क्वालिटी का भी स्ट्रेस है। हमको लग रहा है कि अगर पंजाब नेशनल बैंक का अगर size of the balance sheet देखे, इनका ज्योग्राफिकल रीच देखे, तो मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं मार्केट्स ने ऊपरी लेवल से इसकी बहुत जोर के पिटाई की है। बट uh, हमको ये भी नहीं भूलना चाहिए कि बैंक uh, सरकारी है, यहाँ पे ऐसा है नहीं कि बैंक बंद हो जाएगी। ऑब्वियसली एफ वाई नाइनटीन जो आप कह रहे हो वो और एक चैलेंजिंग ईयर रहेगा। बट अगर एफ वाई ट्वेंटी का अगर हम आउटलुक देखें तो मुझे लग रहा है कि 75-80 का रेंज में अगर ये स्टॉक मिलता है तो मेरे ख्याल से LONG-TERM में डेफिनेटली इसमें वैल्यू बन सकती है। करीबन 20-25% का हमारा you know target है। प्लस ये क्या कहना बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये हाई रिस्क इन्वेस्टर्स के लिए, जो निवेशक हाई रिस्क लेना चाहते हैं वही ऐसे पीएसयू बैंक्स में इन्वेस्ट करें। और दूसरा एक जो इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं कहना चाहूँगा कि इनके पास काफ़ी अच्छे इन्वेस्टमेंट्स है, PNB MetLife, PNB housing, UTI mutual fund, ICRA, तो ये काफ़ी ऐसे इन्वेस्टमेंट्स है जो ये बैंक शायद आगे चल के डाइवेस्ट भी कर सकती है, अच्छा प्रीमियम भी उनको मिल सकता है। तो मोटा मोटी हमको लग रहा है कि कम से कम you know F Y twenty के आउटलुक को देखते हुए 105, 110 का नियर टर्म का टारगेट जरूर पॉसिबल है। तो इसमें डेफिनेटली एक निवेश का मौका बन सकता है, बट डेफिनेटली एक कॉन्ट्रा ट्रेड है और हाई रिस्क इन्वेस्टर्स के लिए।
नहीं तो आप दोनों से ही सवाल है वैसे, सरकारी बैंक अब बहुत पेन झेला है, हाँ। अब वो कहा जा रहा है कि ऑफ लेट जो सरकार कदम उठा रही है, अब तक तो बहुत ज्यादा दिखना नहीं शुरू हुआ था, अब वो दिखना शुरू हुआ है कि पैसा वापस आ रहा है, कुछ हालात सुधर रहे हैं, रोज बैठकें होती हैं तो होप जागने लगे हैं। इसलिए मैं थोड़ा कहा था कि अगर मैं थोड़ा लंबी अवधि के लिए तो पीएनबी जैसे आप कह रहे हो हाई रिस्क इन्वेस्टर से खरीदारी, पर लालजी क्या सरकारी bank as a space Ambareesh portfolio में अब जगह देने का समय आया है क्या?
हाई रिस्क है नो डाउट, बट क्लियरली एक कॉन्ट्रेरियन बाय है, क्योंकि लास्ट दो तीन साल में इतना नेगेटिव सेंटिमेंट हो चुका है।
हाँ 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 ठीक है,
Let us talk about Bank of India. Bank of India last thirteen quarters में एट क्वार्टर्स में लॉस दिखाया। लास्ट क्वार्टर का जो स्लिपेजेस था काफ़ी high, thirteen thousand crore, pre tax loss five thousand five hundred crore. पर जो बोलते हैं there is light at the end end of the tunnel, वो शायद अभी आस्ते आस्ते दिखाई दे रहा है। The reason is आगे जाके जो प्रोविजंस होंगे, मुझे लगता है कि प्रोविजंस ऑलरेडी पीक हो चुके हैं, यहाँ से बहुत ज़्यादा और प्रोविजन होंगे नहीं, thanks to Nirav Modi जो एपिसोड हुआ। रिकवरीज जो हम लोगों ने देखा नहीं था लास्ट तीन, तीन साल में, रिकवरीज शुरू हुए हैं। Now I think they will gain momentum going ahead. तो ये सब मुझे लगता है कि मार्केट ने डिस्काउंट नहीं किया है, क्योंकि स्टॉक्स रिकवर किए नहीं है, इसी लेवल पे कंसोलिडेट कर रहे हैं, थोड़ा बहुत नीचे जा रहे हैं। तो मुझे लगता है कि आगे जाके when, whenever we see recoveries happening, provisions coming down in the, uh, uh, quarterly earnings, तो शायद एक फ्रेश डिस्कवरी होगी ये सेक्टर की। और जो हम लोगों ने शायद, uh, uh, फार्मा में देखा है in the last two quarters, I mean last two weeks, last two three weeks में फार्मा में थोड़ा डिस्कवरी देखा है, investors have again start talking about it. तो शायद in the next one और two quarters we will see The rediscovery happening in PSU space और उस वक्त री रेटिंग होगा। तो इसलिए मुझे लगता है कि stock like Bank of India from current levels 94 95 level से it can go to 140 when this discovery happens.
हम्म तो light at the end of the tunnel, जितनी दिक्कतें हैं उसके बाद उम्मीद जागेगी, रे ऑफ होप आ सकती है कि हालात सुधरेंगे और बहुत कुछ पेन जो आप लोग मान रहे हो इस प्राइस में ऑलरेडी रिफ्लेक्ट कर रहा है ना, यही मूड है। तो ठीक है, Punjab National Bank, Bank of India, जो दो सरकारी बैंक्स की बहुत तगड़ी पिटाई हुई है, मेरे ख्याल से अपने रिसेंट हाई से 50-60 परसेंट तक ये दोनों बैंक्स पिटते हुए नजर आए, करेक्ट होते हुए नजर आए। इन दोनों में खरीदारी करने के मौके ढूंढने और सरकारी बैंक्स में दोनों ने एक वर्ड का इस्तेमाल करा, हाई रिस्क इन्वेस्टर्स। तो रिस्क अवर्स हैं, बहुत ज्यादा रिस्क लेना पसंद नहीं करते, तो ना घुसे इस स्पेस में, बेहतर है। जहां हाई रिस्क होगा वहीं हाई रिटर्न होगा, तो रिटर्न भी आपकी स्क्रीन पे 50 परसेंट बैंक ऑफ इंडिया में आपको नजर आ रहे हैं। तो इस तरह के मौके हैं सरकारी बैंक्स में, थोड़ा सा कॉशियस रह के इस ट्रेड को खेला जा सकता है। अच्छा विकास जी, वेदांता मेटल्स में बड़ा तगड़ा आउट परफॉर्मेंस आया था, पर वो रैली ऑफ लेट फिजल हुई। और वेदांता तो खैर ना सिर्फ मेटल की रैली फिजल आउट होने का, बल्कि अपनी खुद की दिक्कतें जो मैक्रो एनवायरनमेंट पे इश्यूज आए इसके प्लांट वगैरह को लेकर सबने मूड बिगाड़ डाला था। अब जिन लेवल्स के आसपास ये स्टॉक खड़ा है, क्या आप लोग खरीदारी करने का मन बना रहे हो? क्या पोर्टफोलियो में रखोगे वेदांता को इन लेवल्स पे? वेदांता पे आप लोग का कॉल क्या है?
बिल्कुल आशीष, ये स्टॉक बिल्कुल इन लेवल्स पे खरीदने लायक है। मुझे लगता है जिस तरह से मेटल स्टॉक्स की पिटाई हुई है, हालांकि उसके फंडामेंटल कारण है जो यूएस और चाइना का ट्रेड वॉर छिड़ा हुआ है, उसका काफ़ी बड़ा असर मेटल प्राइसेस पे पड़ा है, मेटल प्राइसेस में गिरावट आई है। और वेदांता की अपनी भी दिक्कतें थी, हाल ही में जो ट्यूटिकोरिन प्लांट जो शटडाउन की खबरें आई, जो चेन्नई में काफ़ी लोग मारे गए और उसके बाद से प्लांट बंद कर दिया गया, तो वो भी एक फैक्टर था। बट अगर देखें तो वो जो प्लांट है वो सिर्फ तीन से चार परसेंट इसके रेवेन्यूज और एबिडा को कंट्रीब्यूट करता है, तो उस लिहाज से देखें तो पिटाई बहुत अच्छी खासी हो गई है। मुझे लगता है मेटल्स एक राइप है, ये जो चाइना यूएस का ट्रेड वॉर है ये ज़्यादा लंबा चलने वाला नहीं है, यहाँ पे भी रिजोल्यूशन होगा। और एक अच्छा जो फंडामेंटली अच्छी कंपनी होती है उसको नेगेटिव न्यूज़ फ्लो के बीच में खरीदने का एक बहुत ही अच्छा मौका रहता है। और अगर आप लंबी अवधि के निवेशक हो तो ये सही समय होता है इस स्टॉक को खरीदने का, तो उस लिहाज से। और फिर मैनेजमेंट पे बिल्कुल एक कॉन्फिडेंस है, मुझे लगता है इस स्टॉक को इन लेवल्स पे डेफिनेटली खरीदना चाहिए। वैल्यूएशंस बहुत आकर्षक हो गए हैं और अगर साल भर का आपका नजरिया है तो मुझे तीन सौ रुपये तक के लेवल्स दिखाई देते हैं।
बिल्कुल खरीदना चाहिए, वैल्यूएशंस बेहद अट्रैक्टिव और इस देश में तमाम कमोडिटीज को प्ले करने का एक बहुत बेहतरीन तरीका है वेदांता। पसंद आ रहा है, 33 परसेंट के अपसाइड मौजूदा स्तरों से नजर आते हैं VIKAS SHETTY साहब को। वेदांता को अपने रडार पे रखें इस रिसेंट करेक्शन में। इसे तो शायद मैं मिड कैप ना क्लासीफाई करूंगा, इसे तो अब मैं लार्ज कैप में क्लासीफाई करते हैं, है ना। और इस लार्ज कैप में भी करेक्शन आया और ये करेक्शन खरीदारी करने के एक अच्छे मौके दे रहा है। एक और स्टॉक जब करेक्शन की बात करते हैं ना अमरीश, वो है सीमेंट स्पेस का इंडिया सीमेंट। जितनी बातें जितनी बार जिस, इसके बारे में जो पढ़ूंगा ना सब अच्छा ही लगेगा। वैल्यूएशंस के लिहाज से ईवी पर टन देखूं, इससे सस्ता लार्ज कैप में कोई प्लेयर नजर नहीं आएगा। मैनेजमेंट आके हमारे शो न्यूयॉर्क कंपनी में कह चुका है पच्चीस हज़ार एकड़ की ज़मीन है इसके पास। और वो एक जो आईपीएल का पेन था वो टीम तो अलग कर दी गई है अलग कंपनी है।
हाँ।
जब भी लिस्ट होगी जो भी होगा मुझे मिलेगा ही। बाज़ार तो ये सब मूल्यांकन में फैक्टर इन कर ही नहीं रहा है। पर इन सबको जानने के बावजूद ये स्टॉक सर चल के नहीं दे रहा उल्टा और पिटाई होती जा रही है। इंडिया सीमेंट खरीदोगे आप? अगर हाँ तो क्यों?
खरीदना तो चाहिए।
हम्म
आ, एक जो बात हुआ था in the last one and half two years IPL का जो आप बता रहे थे आ, उस तब से मूड बिगड़ बिगड़ गया था because the management bandwidth had reduced because of that that is out of the way cement
हाँ। वो तब से मूड बिगड़ गया था। तो अब Srinivas साहब श्रीनिवासन साहब क्रिकेट की जगह कंपनी वापस आ गए क्या?
सीमेंट देख रहे हैं अभी <laughs> क्रिकेट के बदले।
हाँ ठीक है हाँ हाँ।
और I mean there like other issues sand availability का इशू था बीच में इनपुट कॉस्ट बढ़ गए थे। और जो भी सीमेंट का डिमांड था it was more from the infrastructure project point of view तो वहाँ पे वॉल्यूम होता है मार्जिन मिलता नहीं है। So I mean right now going ahead मुझे लग रहा है कि जो रिटेल डिमांड है जो कंस्ट्रक्शन डिमांड है वो आस्ते आस्ते बढ़ रहा है। And we have started seeing marginal uptick in the prices sand availability का issue has been sorted out in most of the places except possibly Rajasthan.
हाँ।
So that is out of the way. और जो मुझे लग रहा है कि that twenty five thirty thousand acres का जो बात कर रहे हैं आई थिंक उसका भी मोनेटाइजेशन हम लोग देख सकते हैं over the next possibly foreseeable three to four years तो from that point of view मुझे लगता है कि India Cement more less bottom out हो चुका है these levels may take a while longer, may uh, take about next one or two quarters जहाँ पे कंफर्मेशन आए कि यस बॉटम आउट हो चुका है। If one can hold on for the next 12 months, मुझे लगता है कि one should be able to again see levels of 160 170.
Okay तो इंडिया सीमेंट्स में खरीदारी करने के आप मौके ढूंढें। काफ़ी हद तक शायद पेन ऑलरेडी प्राइस में है। अब हालात सुधरने के साथ समय आने वाला है तो अच्छा खासा अपसाइड 170 के लक्ष्य के लिए ऑलमोस्ट 55 60 परसेंट का उछाल अमरीश एक्सपेक्ट कर रहे हैं। खरीदारी करें स्टॉक में। ब्रेक लो उससे पहले अविनाश, एक स्टॉक वो है थिरुमलाई केमिकल्स। अब ये स्टॉक अपने 52 वीक हाइज जो थे उससे 40 45 परसेंट ये भी नीचे आ गया है तो ऑलमोस्ट आधे पे मिल रहा है। लोगे क्या सर? केमिकल स्टॉक्स की कभी भी स्टोरी इंटैक्ट है क्या?
आ, बिल्कुल इनफैक्ट आशीष इस कंपनी का जो मेन प्रोडक्ट है वो बेसिकली थैलिक एनहाइड्राइड है और मैलिक एनहाइड्राइड है। ये दोनों ही प्रोडक्ट्स में हमने देखा है कि स्पेशलिटी केमिकल स्पेस में अच्छे मार्जिन
नहीं ये ऐसे नाम जो आपने लिए थाइलिक एंड्राइड और ये सब आपको याद रहता है क्या?
हाँ ये बेसिकली स्पेशलिटी केमिकल है तो ये हम ट्रैक करते हैं।
अच्छा तब ठीक है।
तो बेसिकली थैलिक एनहाइड्राइड हम पैन से जाना जाते हैं और मैन जो है वो मैलिक एनहाइड्राइड है जो फ़ूड प्रोडक्ट्स में यूज़ किया जाता है। आशीष भले ही स्टॉक ऊपर से गिरा है लेकिन अगर हम इस सेगमेंट्स की अगर हम बात करें तो पेंट और पिगमेंट से एक अच्छी खासी डबल डिजिट ग्रोथ आने वाले साल में भी आएगी और इस कंपनी ने एफ वाई एटीन के लिए काफ़ी दमदार नंबर्स डिक्लेयर किए थे। करीबन 1400 करोड़ की टॉप लाइन पे करीबन 200 करोड़ की प्रॉफिट कंपनी ने रिकॉर्ड किए। हमारा मानना है कि जो मैलिक एनहाइड्राइड का जो प्लांट है इस साल अच्छी तरह से फुल यूटिलाइजेशन पे ऑपरेट करेगा और अच्छी तरह से टॉप लाइन और प्रॉफिट्स को कंट्रीब्यूट करेगा। तो करीबन हमको लग रहा है कि ये लेवल से भी अगर निवेशक कोई खरीदता है तो कम से कम एक 1650 या 1680 का टारगेट प्राइस मिल सकता है। ये डेफिनेटली एक अच्छी वेल मैनेज्ड कंपनी है, डिविडेंड्स भी अच्छी देती है और हमको लग रहा है कि निवेशक को ये जो निचले लेवल का मौका मिला है इसको डेफिनेटली एक्यूमुलेट करके अपने पोर्टफोलियो में इंक्लूड करना है।
ओके, एक्यूमुलेट करें, पोर्टफोलियो में इंक्लूड कर सकते हैं। अच्छा, आप लोग सोच रहे होंगे इतने सारे स्टॉक गिरे थे, ये लोग इन चुनिंदा स्टॉक्स पे क्यों बातचीत कर रहे हैं? तो हमारे हमारी रिसर्च टीम ने क्या था, इन तमाम एक्सपर्ट्स को जो बहुत ज्यादा स्टॉक्स पिट गए थे उनकी लिस्ट भेजी थी। उनमें से जो स्टॉक्स में कुछ बहुत पॉजिटिव नजरिया है, जहां पे खरीदारी करने के एक्सपर्ट्स मौके ढूंढ रहे हैं, वो लिस्ट में से इन्होंने स्कैन करके हमें वो स्टॉक्स दिए थे और लार्जली उन्हीं स्टॉक्स को मैं इस डिस्कशन में फीचर कर रहा हूं। जो इनको पसंद बिल्कुल नहीं आए थे उस स्टॉक को डिस्कस करने का कोई मतलब ही नहीं था, इसलिए उनको लिया नहीं गया। छह स्टॉक्स पे बातचीत हो चुकी है, एक्सपर्ट्स ने अपने ऑलमोस्ट छह छह पिक्स, दो दो पिक्स दे दिए हैं। मैं एक काम करता हूं, एक ब्रेक लेता हूं। दरअसल तीन तीन पिक्स तीनों के पास थी। ब्रेक के बाद जो हमारी लिस्ट में से एक्सपर्ट्स को पसंद आए हुए स्टॉक्स हैं उन पर चर्चा। सरकारी बैंक की बात छेड़ी थी, ऐसी सरकारी कंपनीज की भी ऑफरेट बड़ी तगड़ी पिटाई हुई है, तो उनमें दो हैं, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स और इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड। तो अविनाश, ये आप बीईएल के बारे में बताओ। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स खरीदारी करनी चाहिए, सरकारी कंपनी ज्यादा स्पेस अट्रैक्टिव लगती है आप लोगों को वाकई?
आ, बिल्कुल, मुझे लग रहा है कि जिस लेवल से ये गिरा है अराउंड 175, 180 का स्टॉक साल भर पहले था, अभी कुछ 107, 108 है।
हाँ। हाँ।
आई थिंक मार्केट्स में डेफिनेटली एक डिसअपॉइंटमेंट इसलिए आया क्योंकि चौथे क्वार्टर की तिमाही में बहुत टॉप लाइन और प्रॉफिटेबिलिटी पे बीएल ने काफ़ी डिसअपॉइंटिंग नंबर्स दिखाए। Uh, मेरे ख्याल से मार्केट्स का अनुमान नहीं था कि मार्जिन में इतना प्रेशर आएगा, टॉप लाइन भी गिरेगा। लेकिन अगर हम कंपनी की ऑर्डर बुक देखें आशीष, तो मुझे लग रहा है कि क्लियरली इस क्वार्टर में मैनेजमेंट ने कहा है कि लो मार्जिन प्रोडक्ट्स करने के कारण मार्जिन में थोड़ा बहुत दबाव आ गया है, लेकिन आने वाले दो साल के लिए मैनेजमेंट काफ़ी कॉन्फिडेंट है।
हम्म।
मैनेजमेंट ने ये भी कहा है कि आने वाला साल that is F Y nineteen के लिए सोलह से सत्रह हज़ार करोड़ की ऑर्डर इनफ्लो वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं। ऑलरेडी चालीस हज़ार करोड़ की ऑर्डर बुक है, तो बिजनेस है। मेरे ख्याल से मार्जिन में इंप्रूवमेंट आने के लिए शायद एक दो क्वार्टर ज़रूर लग सकते हैं, लेकिन जिस प्रकार की ऑर्डर बुक है और जिस प्रकार का डिफेंस का फोकस गवर्नमेंट का है, हमको लग रहा है कि अराउंड 107, 108 ये काफ़ी अच्छी वैल्यू इन्वेस्टर्स को दे सकता है अगर लंबी अवधि के लिए कोई रखे। और हमारा मानना है कि ऐसी कंपनीज में जहां पे डेट बिल्कुल नहीं है और बिजनेस विजिबिलिटी बहुत स्ट्रांग है, ऐसी कंपनीज में ज़रूर निवेश करना चाहिए। हमारा यहाँ पे मानना है कि करीबन 12 से 18 महीने में 150 का टारगेट प्राइस पॉसिबल है।
ओके, तो खरीदारी करने के मौके बीईएल में ढूंढें। और इंजीनियर्स इंडिया अच्छी तेजी आई थी, सब कुछ अच्छा है, ऑर्डर बुक स्वेलिंग है, पर ये स्टॉक तो पिटा है भी, यहां पे खरीदारी करने के मौके ढूंढो।
हाँ। हाँ, खरीदारी तो, तो, तो करना चाहिए। And just like you are discussing about government companies, जहाँ पे गवर्नमेंट का मेडलिंग और रेगुलेशन कम हो वही कंपनीज देखनी चाहिए। और इंजीनियर्स इंडिया क्लियरली उस सेगमेंट में पड़ता है। लास्ट पाँच साल में
तो ये, ये रिकमेंडेशन देते हो आप लोग या आप लोग भी मानते हो कि सरकारी कंपनी पोर्टफोलियो में आप लोग रखते हो क्या कभी पोर्टफोलियो में अपनी सरकारी कंपनीज रखते
रखते तो हैं,
नहीं, बिल्कुल
हैं?
एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली
बिल्कुल, ये ये एक्चुअली बिजनेस को देखते हुए अच्छी कंपनी है।
अच्छा, तब ठीक है।
या और
हाँ, क्योंकि सरकारी कंपनीज कभी मुझे कमा के नहीं दिया है।
और, और मेरे से गलती हो जाती है जब भी ऊपर जाते हैं मुनाफा बांधू नहीं तो हमेशा फंस जाता हूँ। इसीलिए मैं जाना चाहता हूँ इन लेवल्स पे खरीदारी करूँ।
इस इस लेवल पे खरीदारी करनी चाहिए and if you see a decent move book तो करना चाहिए। This is not only for government companies but any stock जहाँ पे आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि सौ से
तो फिर वो मल्टी बैगर कैसे बनाऊँगा मैं अपने पोर्टफोलियो में?
मल्टी बैगर के लिए देखिए uh, ऐसे करना चाहिए कि if you are buying at hundred your target is say 180 यदि दो महीने में 140 हो जाता है it makes sense in booking some profits थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुक करके रखना चाहिए। You should be selling the whole thing and Engineers India में जैसे कि आपने भी बताया अभी that order book position is nearly five x last year sales और जिस हिसाब से एक्सपेंशन हो रहा है रिफाइनरीज के लिए I think this will continue at least foreseeable future क्योंकि पेट्रोलियम पेट्रोलियम डिमांड तो बढ़ रहा है।
ठीक बात। ठीक बात।
EVs is quite I mean some time away तो उसका फियर अभी तक नहीं है। सो <laughs> so, जब तक ये एक्सपेंशन चलेगा which is foreseeable at least the next five to six years, if not more, Engineers India will have enough orders. और जिस हिसाब से ये गिरा है I think at these levels it's a steal.
तो खरीदारी करने के मौके दोनों सरकारी बैंक जिसकी चर्चा करी थी पीएनबी और बैंक ऑफ़ इंडिया उसमें तो खैर एक वर्ड ऑफ़ कॉशन था कि अगर आप हायर इन्वेस्टर्स हैं तभी घुसे इनमें ऐसा इशू नहीं दोनों कंपनी अट्रैक्टिव लगती हैं बीईएल और ईआईएल दोनों में खरीदारी करने के मौके। VIKAS SHETTY sir Dixon Technologies आज का आ, अच्छा विकास जी नहीं है मानसून की हम बात कर रहे हैं और बारिश के चलते शायद विकास जी का वीडियो भी फ्रीज हो गया। चलिए तो डिक्सन टेक्नोलॉजीज का जो विकास जी का कॉल था वो स्क्रीन पे ले आए। मैं बात इसलिए कर रहा था स्टॉक की क्योंकि ये स्टॉक भी 30-35 परसेंट अपने हाई से करेक्ट होता हुआ नज़र आया था। एक इंटरेस्टिंग आईपीओ उसके बाद तगड़ी रेटिंग हुई थी और अब शायद वापस करेक्ट होने के बाद क्या ये मौके हैं किसी स्टॉक में एंट्री करने के एक अच्छी कंपनी कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में? तो डिक्सन टेक्नोलॉजीज पे VIKAS SHETTY का कॉल है, अगर है तो होल्ड करें, घबराएँ ना, और इन लेवल्स पे फ्रेश एंट्री भी करी जा सकती है। बाय का भी कॉल उनका आता हुआ 3700 के टारगेट्स के लिए, यानी कि मौजूदा स्तरों से ऑलमोस्ट 25-30 परसेंट के आसपास का अपसाइड डिक्सन टेक्नोलॉजीज भी दे सकता है। चलिए क्विकली रैप अप कर देता हूँ जिन स्टॉक्स पे हमने बातचीत करी। ये स्टॉक्स कौन से थे जो ऑफ लेट तगड़ी पिटाई झेल चुके हैं, जिनमें हम कह रहे हैं सेल लगी हुई है स्टॉक मार्केट में, पर जैसे सेल में सब कुछ नहीं उठाया जाता वैसे शेयर बाजार में भी नहीं। तो एक्सपर्ट्स मदद कर रहे हैं हमारे लिए चेरी पिकिंग करने की। अमरीश की पहले कॉल्स आपकी स्क्रीन पर। Bank of India high risk investor हैं तो शायद इन लेवल्स के आसपास बेहद अट्रैक्टिव ये बेट हो सकती है खरीदारी करने के मौके। There is light at the end of the tunnel, ये अमरीश के वर्ड्स थे। इंडिया सीमेंट वैल्यूएशंस अट्रैक्टिव हैं, दिक्कतें खत्म होती हुई शायद एक टर्न अराउंड स्टोरी बने, खरीदारी करने के यहाँ पे मौके। और सरकारी कंपनी इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड अच्छी ऑर्डर बुक, अगले 4-5 साल तक कोई इशू नजर नहीं आता और जिस तरह की पिटाई हुई उसके बाद इस स्टॉक में एंट्री करी जा सकती है।
दूसरे पिक स्क्रीन पर लेकर आए। चलिए AVINASH GORACHKAR साहब के पिक्स अब आपकी स्क्रीन पर आएँगे और अविनाश के जो कॉल्स हैं, एक और सरकारी बैंक था पीएनबी, अविनाश का भी कहना है इन लेवल्स पे थोड़ा सा और करेक्ट हो जाए तो खरीदारी करने के मौके होंगे। ये भी हाई रिस्क इन्वेस्टर के लिहाज से एक ट्रेड होगा। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स बीएल, अच्छा धंधा, करेक्शन के बाद वैल्यूएशन अट्रैक्टिव लग रहा है, खरीदारी करने के यहाँ पर मौके। और तिरुमलाई केमिकल्स, अच्छी company, chemical as a space अभी भी अट्रैक्टिव और जिस स्पेसिफिक सेगमेंट में है कंपनी वो अट्रैक्टिव है, खरीदारी करने के यहाँ पर आप भी मौके ढूंढें। फाइनली VIKAS SHETTY के कॉल्स, जेट एयरवेज होल्ड करें या फिर खरीदारी करने के भी मौके लेवल्स पे देखे जा सकते हैं साढ़े चार सौ के टारगेट्स के लिए। डिक्सन टेक्नोलॉजीज खरीद सकते हैं, अच्छे खासे अपसाइड्स पे बेट कर रहे हैं लेवल्स पर। ये स्टॉक करेक्ट हुआ था और इक्वली स्ट्रांग रिबाउंड दिखाता हुआ नजर आएगा, अच्छी फंडामेंटल कंपनी। और वेदांता अट्रैक्टिव है, इस कमजोरी में खरीदारी करने के इस दिग्गज स्टॉक में भी आपको मौके ढूँढने हैं। चलिए आप तीनों का सर हमारे साथ जुड़ने के लिए, हमें ये चेरी पिकिंग कराने में मदद करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और इनफैक्ट आप सबका इस मानसून सेल हमारी खास पेशकश को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सी यू.